गोवाज CPR लिमिटेड के तरफ से एक न्यू रिक्रिटमेंट रेनोस की गए उसके बारे मैं आपको इस वीटियो में बताने वाला हूँ इसमें डिपलोमा डिग्री और आइटिया तीनो वाले इलिजिबल हैं और इंडिया से कहीं से बिलों करते हैं तो आप लोग इसको अप गवाज CPR लिमिटेड के तरफ से ये वेकंसी एनॉस की गई है ये गवर्मेंट ऑफ इंडिया अंडर अंडर्टेकिंग मिनिस्ट्री अफ डिफेंस के अंदर में आता है एक मीनी रतना कटेगरी का कंपनी है आप लोग जरूर से इसमें अगर इलिजिबल होते हैं तो जरू खासे CELD मिल जाएगी इसमें अलग-अलग picking के लिए विकंसी निकल लिए जदद रbab के लिए है और डिप्लोमा और डिग्री दोनों वालों के लिए इसमें वेकंसी है इसमें अलग-अलग पोस्ट के नाम से आप लोग यह eyelid देख सकते हैं तो मैं बारी-बारे सेयं आपक चार दिन के बाद से इसका जो link है अक्टिवेट कर दिया जाएगा आप लोग इसको apply कर पाऊगे last date जो है 28.04.2022, 28.04.2022 तक आप लोग इसको apply कर पाऊगे और last date जो है इसका received online copy आपको इसके relevant document के साथ आपको इसके एड्रेस पर भेजने का ओ है 95-2022 तो इस डेट तक आप लोग जरूर से ये सब काम कर दीजेगा अब मैं आप लोग को डिटेल्स ओफ पोस्ट एंड टर्फ एंड कंडिशन मैं बताता हूँ बारी बारी से तो पहले नमर के पोस्ट पे जो है अगर आपके पास experience है तो आप लोग इसमें eligible है अपलाई कर सकते हैं ITA वालों के लिए आप देख सकते हैं ये structural feature के लिए है उसके बाद refrigeration and AC mechanics के लिए है जिसमें की ITA वाले eligible है welder के लिए है बारा वेकेंसी है उसके बाद 3G welder के लिए उसके बाद electronics, mechanics के लिए आप लोग इहां पर देख सकते हैं ये सभी ITA वालों के लिए है इसमें ITA वाले eligible हैं अपलाई कर सकते हैं अब मैं आप लोग को diploma वालों के लिए दिखा देता हूं तो diploma वालों के लिए इसमें जो post है लेटरल इंटरी के थुरू अगर कोई diploma करता है तो उसके लिए 2 येर का ही diploma हता है तिसलिए अगर आप लोग के लेटरल इंटरी से भी की है diploma तो आप लोग इसमें eligible है minimum 2 येर का आपको इसमें post qualification experience रखा गया दूसरे नमर पर mechanical वालों के लिए देख सकते है minimum 2 येर का diploma in mechanical engineering इसमें भी 2 येर का experience required है उसके बाद electrical वालों के लिए है diploma in electrical engineering civil वालों के लिए भी है और electronics वरांच आप लोग देख सकते है diploma in electronics engineering उसके बाद यहाँ पर देख सकते है mechanical वालों के लिए उसके बाद यहां पर electrical वालों के लिए, electronics वालों के लिए और civil वालों के लिए आपको नीचे में दिख जाएगा यहां पर देख सकते हैं diploma in civil engineering और यह है diploma in ship building engineering तो यह सभी वरान से अगर आप लोग diploma b.tech किया है तो eligible हैं apply कर सकते हैं इसमें आपको अगर आप लोग degree किया हैं तो भी इसमें देख सकते हैं the candidate applicant should have graduation degree in any discipline तो आप अगर किसी भी discipline से graduation किया हैं तो आप लोग इसमें eligible हैं apply कर सकते हैं 15 नमर post पर yard assistant के लिए just vacancies में भी दिया गया है इसमें आपको minimum 1 year का experience required है और 1 year का computer application का certificate भी आपके पास होना चाहिए और भी इसमें details में दिया गया है तो आप लोग को वीडियो के description में PDF मिलेगा उस PDF को download किजिए और इसमें देखिए जिस post के लिए आप eligible होंगे उस post को जरूर से apply कर लिजेगा अब बात करते हैं application fee की तो इसमें 200 रुपे का application fee pay करने होंगे जिसको कि आप लोग को demand draft के माध्यम से pay करने होंगे demand draft आपको bank में जा करके बनाना होगा ये goa CPR limited के नाम से यहाँ पर आपको payable at vaskoda vaskodigama के नाम से किसी भी bank में जा करके आप लोग इसको बना सकते हैं और ऐसे candidate जो और ये pdf download करने के लिए वीडियो के description से या मेरे telegram channel से join हो जाइए और इसको apply करके आपको इस address पर post office के माध्य हमसे send करना होगा और इसमें details में दिया गया है online application आपको 39-3 2022 से start होगा और last date 28-4 2022 इसमें रखा गया है और यहाँ पर last date जो है print.send करने का 95-2022 रखा गया है यहाँ पर address दिया गया है तो आप आप इसको समझे होंगे जो भी main information था मैंने आपको बता दिया फिर भी अगर आपके मन में कोई confusion.query रह गया होगा तो नीचे comment करके पूछ सकते हैं मैं आप लोग से नेक्स्ट वीडियो मिलता हूँ तब तक के लिए सुक्रिया और थैंक्यू वीडियो के जिरूर से लाइक से और सब्सक्राइब कर दीजेगा